अने हावे सिदाज तमने लई जईए महारास्ट नाम माधा खाते बड़ा प्रथान मोधी नी जन्स तफामा पीएम सूर्य घर मुप्त बिजली योजना बनाने के पीछे यही उदेश है इसके तहस घर की चत पर सोलार पैनल लगाने के लिए सरकान मदर्श करी बैंक खाते में पैसा ना लेगी जितनी जरुस हो उप्तिनी मुप्त बिजली का उप्योग करो और बागी बिजली सरकार को बेच दो कमाई करो यानि बिल भी जिरो और बिजली से कमाई भी ये होता है मुदी की गारेंटी का मतलब बाईयो बहनों विक्सित भारत बनाने में देश की नारी शक्ति की बहुत बड़ी भूमिका है मुदी गाउं के अपनी करोरो बहनों को ससक्त करने में जूटा है दस वरस में हमने 10 करोर बहनों को स्वेहम सहत असमुतों से जुड़ा है आज बहने गाउं के अरतिबबस्ता को गति दे रही है हमारे प्रयासों से कुछ समय के भीतर एक करोर बहने लगपती दीदी बनी है आखड़ा बहुत बढ़ा है एक करोर बहने मेहनत करके कमाई करके लगपती दीजी बनी है और अब मोधी ने गारंटी दिये कि मैं तीन करोड़ बहनों को लगपती दीजी बनाऊंगा और तभी तो इंदुस्तान कोणे कोणे हर माँ, हर बहन, हर बेटी एक ही बात कह रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और बहनों बाज अपाके इन पैयासों के बीच आपको कॉंग्रेस की X-ray मशीन के सावदान रहना है कॉंग्रेस के नेता कॉंग्रेस के साज़ादे गली-गली में गुम करके कह रहे हैं कि उनको मोका मिलेगा तो वो आपका X-ray निका लेगे आपके lawker में क्या पड़ा है आपके bank में क्या खाते में पड़ा है आपके घर में कितना सोना पड़ा है कितने पैसे पड़े हैं ये सारा उसका हिजाब किताब लगाएंगे और फिर कहते हैं वो हम बांट देंगे, ज्यादा जो हैं ले ले करके बांट देंगे इतना ही नहीं वो एक ऐसे टैक्स की बात कर रहे हैं आज आप हर माबाप महनत करके कुछ रुब बचत करता है अपनी जुरुष도 को कं करके बचत करता है क्यों जो उसके मन में रहता है कि मरने के बाद बच्चों को कुछ देखर के जाओं अपने संतानों को कुछ देखर के जाओं महारास्ट्र मां बड़ा प्रदा नरेद्र मोदी द्वारा धुमवाधार प्रचार करवा मां आवी रहो छे अने माधा मां महारास्ट्र मां बड़ा प्रदा नरेद्र मोदी माधा खाते जाहर विशाट जन मेदनी ने संबोधी रहा छे अने संबोधन अंतर्गत तेवो इंडी गटबंधन होई के पची कॉंग्रेश ना श्रासन कार धर्म्यान जे प्रकार मी राजनीती अपना वामा आवी हती तेने लेने पन आकरा चापखा मारवामा आवी रहा छे ने अत्यारे कॉंग्रेस द्वारा प्रचार अंतर्गत केवा प्रकार ना वचनो आपामा आवी रहा छे ने केवा प्रकार नी वातों करवामा आवी रही छे तेने लेने पन तेवो कॉंग्रेस उपर निशान साधी रहा महारास्ट्र मां पन इलेक्षन आवी रहूँचे अने 7 मेना रोज जरे समक्रदेश मां इलेक्षन धमानुचे 30 दबक का माटे मद्दान धवाजयी रहूँचे नमात्र महारास्ट्र मां अलग अलग जग्या उपर तेवोनी रेली अने जन सभानू आयोजन करवा मां आवी रहूँचे अब मुझे पताई ये भाई कि अंग्रेज़ों के जाने के बाद देश आजाद होने के बाद पहले इस दिन राम मंदर का का म शुरूँफ होना चैह था और नहीं होना चैह था इतने साल क्यों लट्का रहा क्योक्क उनकी वोट्वेंग की राजनीती थी उनके वोडबेंग की चिंता थी आपकी आस्था की चिंता नहीं थी आपकी भावना की चिंता नहीं थी आपकी सध्धा की चिंता नहीं थी कॉंग्रेस के बाद मोका था लेकिन कॉंग्रेस इस पवीतर काम में तिर्फ रुकावटे पैदा की जिसकी राम में आस्था होगी वो ऐसे काम कभी नहीं कर सकता है कॉंग्रेस की राम में नास्ता है और ही उसके पास ऐसा एसास है और उनके सारे चेले चपाटे भी यही है ऐसा काम कोई डरी हुई पार्टी नहीं कर सकते तुष्टी कंद के दबाव से गिरी हुई पार्टी नहीं कर सकते ऐसा करने के लिए जो साहत चाहिए होता है वो साहत म नोदी ने दिखाया है और डंका की चोड़ पर 500 साल का इंतजार खत्म हो गया राम मंदिर बन गया और यह कहते है जो राम मंदिर बने लेगा राग लग जाएगी कोई आग लगी क्या मंदिर बना कि नहीं बना और भाईयों भेनों 500 साल के बाद यह सपना पुरा हुआ ना उसका कारण आपका एक वोट है आपके वोट की ताकत है जिसने 500 साल के इंतजार को खत्म किया है इस पुन्न के हगदार आप है जिनके वोट की वज़े से पवित्र काम पूरा हुआ है भाईयों और भेनों आपका वोट मजबूत भारत के लिए एक मजबूत सरकार बनाने के लिए पढ़ना चाहिए अब मुझे बताईए जिनके पास कभी 400 MP हुआ करते से वो पार्टी आज जाई सो पौने तिन सो लोगों को चुनाव नहीं लड़ा पा रहे हैं अगर सरकार बनानी हो तो 272 तो सीट चाहिए भाई वो इतनी लड़ा नहीं रहें तो सरकार बनेगी कैसे जीतेगे कैसे और इसलिए जो सरकार बनाने के लिए लड़ी नहीं रहें तो उनके लिए आपका वोट बरबात करने की जरूत क्या है और इसलिए मैं आपसे आगर कर रहा हूं कि आप वोट दे करके सरकार को मजबूत बनाएगे और आप जब वोट देंगे ना वो वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाने वाला है साथ माई को गर्मी कितनी ही क्यों नहों पहले मतदान फिर जल्पान मतदान किये बिना जल्पान नहीं करेंगे येप